Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं first data for 8 May 2024 यानी कल के लिए। एंड अगर आज की बात करें तो आज मार्केट जो डेटा बिल्ड था कल वो साइडवे टू बुलिश था, तो market sideway to bullish ही ओपन हुआ। बट हाँ, उसके बाद उन्होंने अपनी पोजीशंस बुक की और मार्केट में काफ़ी बड़ा करेक्शन आपको देखने को मिला। ये चीज़ें आपको लेवल वाइज गिवन थी कि यार अगर निफ्टी में 430 का लेवल टूटेगा तो फिर आपको डायरेक्टली काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। तो वही हुआ, दोनों लेवल्स जो कल गिवन थे आपको चार्ट में वो दोनों लेवल आज अचीव हुए जैसे ही 430 का लेवल ब्रीच हुआ। हाँ, सिमिलर वे में अगर हम बात करें निफ-, बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी में 48,700 का लेवल था इंपॉर्टेंट। अगर वो टूटता था तो फिर आपको काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। ये कल का ही हमारा डिस्कशन था एंड वहाँ पर भी वही हुआ कि वो लेवल जब टूटा तो फिर आपका, अ, जो प्रॉफिट बुकिंग है वो 48,200 तक चली, है ना। ये हमारे टारगेट भी थे। चलो अब कल के लिए किस वे में डेटा बिल्ड हुआ है। अच्छा, मैंने यहाँ लिखा है एफ आई एस कंफ्यूज। क्यों लिखा है? क्योंकि एफ आई एस ने डेटा बिल्ड ही नहीं किया उस वे में जिस वे में ये जनरली करते हैं, ठीक है। एंड इलेक्शन का इम्पैक्ट क्या है कि आज हमारा थर्ड फेज का इलेक्शन कंप्लीट हुआ है और फेज का इलेक्शन कंप्लीट होता है उससे क्या मतलब है? देखो, एग्जिट पोल, पोल का जो सर्वे होता है वो कब होता है? जो भी इलेक्शंस देने जाते हैं उस टाइम पे उनके रिव्यू लिए जाते हैं और उसके बेसिस पे एग्जिट पोल निकलते हैं। बट हाँ, चुनाव के ड्यूरेशन में वो पब्लिक नहीं किया जाता, बट बड़ी बड़ी फर्म्स को उसके बारे में इंफॉर्मेशन होती है क्योंकि बड़ी फर्म ही ये सर्वे कराती है, ठीक है। तो क्या वो इम्पैक्ट है या फिर एफ आई एस का, अ, डेटा या उन्होंने अपनी पोजीशन से एग्जिट की इसलिए ये फॉल हुआ? क्योंकि ग्लोबली अगर आप देखेंगे तो ग्लोबल मार्केट में ये प्रॉफिट बुकिंग नहीं देखने को मिली है, ये केवल इंडियन मार्केट में देखने को मिली है, ठीक है। अब देखना ये है कि कल क्या होता है या डेटा किस वे में बिल्ड है, तो थोड़ा सा देख लेते हैं। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं with big player data. Big player data का सबसे बड़ी चीज़ क्या थी कि हाँ, F I S cash market में लगातार सेलिंग कर रहे हैं और आज भी उन्होंने सेलिंग की है। डी आई एस ने लगातार बाइंग की और आज भी बाइंग की है। इंडेक्स फ्यूचर की बात करूँ तो यहाँ पर इंडेक्स फ्यूचर में एफ आई एस की अभी भी शॉर्ट पोजीशंस बनी हुई है और साथ में स्टॉक फ्यूचर की बात करूँ तो यहाँ पे भी छोटी सी शॉर्ट पोजीशंस, पर इतनी बड़ी पोजीशंस नहीं है कि हम इनके रेस्पेक्ट में ट्रेड इनिशिएट करें। जैसे परसों था, क्लियरली विजिबल था कि हाँ यार बियरिश है, जबकि market 1% gap up open हुआ, लेकिन डेटा इतना बियरिश था कि वो नेगेटिव में आके क्लोज करा दिया, ठीक है। बट आज इतने बड़ा डेटा कोई बिल्डअप नहीं है कि जिसके बेसिस पे हम ये डिसाइड करें कि हाँ यार मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा।
इंडेक्स ऑप्शन की बात करूं तो इंडेक्स ऑप्शन में भी कोई बड़ी सेलिंग या बाइंग नहीं है। 1131 करोड़ की सेलिंग है, जो कोई ज़्यादा बड़ी सेलिंग भी नहीं है कि हम बोल सकें कि साइड वे टू बुलिश रहेगा, या ज़्यादा बड़ी बाइंग भी नहीं है जहां बोल सकें कि मार्केट में बियरिशनेस आपको देखने को मिलेगी। बट हाँ, यहाँ से क्या है, जब आप इसको स्पेसिफाइड देखेंगे निफ्टी, बैंक निफ्टी, तो बैंक निफ्टी में बड़ी बाइंग है 4700 करोड़ की और फिन निफ्टी में 6000 करोड़ की सेलिंग है। तो यहाँ पर भी डेटा क्या है, हेज कर रखा है इन्होंने, समझ रहे, यानी ये डेटा भी क्या कर रखा है, हेज कर रखा है। तो यहाँ पर भी आप ज़्यादा उम्मीद मत करना, ठीक है। मार्केट में कल किस वे में ट्रेड करना है, या तो हम लेवल टू लेवल ट्रेड करें या फिर हम अवॉइड करें, है ना। जब मार्केट का डेटा थोड़ा सा इस वे में हो कि कंफ्यूजिंग स्टेट में लगे, उस टाइम पे या तो आप लेवल टू लेवल ट्रेड करो या फिर अवॉइड करो। विक्स की बात करूँ, विक्स काफ़ी बड़ा है, सत्रह पर सेवनटीन पॉइंट जीरो वन पे हो गया। अभी थोड़े दिन पहले आपने देखा था लो लगाया था 10, और 10 से 7 अगर ये बड़ा है तो क्या हुआ, 70% बढ़ गया, ठीक है। तो इस चीज़ को भी समझ के चलना। निफ्टी में उतना प्रॉफिट बुकिंग नहीं था, बट बाकी अगर आप bank Nifty, mid cap Nifty में देखेंगे तो काफ़ी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिली है, ठीक है। तो यहाँ से डेटा अब कल मार्केट वेट करेगा कि बुल्स ट्राई करते हैं या बियर्स ट्राई करते हैं, या दोनों की फाइट में जो जीतेगा उस डायरेक्शन में मार्केट रन करने ल-, लग जाएगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, क्या कौन कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है। देखो, जब तक अगर 331 के ऊपर सर्वाइव करेगा, ठीक है, तो हम बुलिश हो जाएंगे for the target of 400 and then 470। But condition क्या है, 330 के ऊपर सर्वाइव कर रहा है तभी, उसके बाद नहीं। और इस टाइम पे भी आप एक एसएल जरूर लेके चलेंगे, दैट इज टू नाइन्टी, ठीक है, 22,290 का आपका एसएल भी लेके चलना है। और अगर मार्केट 300, अ, के नीचे सर्वाइव करता है, यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करता है, तो ये हमारी कंडीशन होगी बेरिशनेस की, और यहाँ पर भी हम 330 का एसएल लेके चलेंगे। तो सिंपल सा है, ये 30 पॉइंट की, अ, जो आपका गैप है, यानी 30 पॉइंट का जो भी आपकी लेवल्स है, डिफरेंस है, इस डिफरेंस के ऊपर है तो बुलिश है और इस डिफरेंस के नीचे है तो बेरिश आपको देखने को मिलेगा। अब क्या लेवल्स निकल के आ रहे हैं, 230 एंड 170 तक मार्केट फॉल कर सकता है, अब अगर फॉल स्टार्ट हुआ तो, ठीक है। और एसएल क्या ले, लेके चलना है, 30 पॉइंट का आपको एसएल जरूर लेके चलना है, यानी टू, अ, 331 इसके ऊपर सर्वाइव करता है तो हम 300 को एज एसएल लेके चलेंगे और कोशिश करेंगे मार्केट थ्री नाइन, अ, नाइन्टी सिक्स तक हमें लेके जाए और फिर 477 तक, ये लेवल है, है ना। तो अगर यहाँ ओपन होता है फिर मैं बुलिश हो जाऊँ तो वो हमारी गलतियाँ हैं, ज़बरदस्ती बुलिश नहीं। अगर मार्केट यहाँ आता है वापस और यहाँ सर्वाइव करता है तो ही बुलिश होना है, नहीं सर्वाइवल होने दो तब बुलिश होना या बेरिश होना, ज़बरदस्ती बुलिश और बेरिश होके मत बैठना।
ठीक है, तो आई होप यहाँ चीज़ें हमें क्लियर होंगी। अब देखो एक और चीज़ जो हम कंसेप्ट वाइज बात करते हैं कि यार जब जब लेवल टूटते हैं तो क्या होता है, तो ये हाई बनाता जाता है और ये हाई को ईजीली ब्रेक नहीं करता है ना। रेड कैंडल के हाई को ईजीली ब्रेक नहीं करता, और जब ब्रेक किया तो यहाँ पर, यहाँ से अगर हम बेरिश हुए तो यहाँ पर आके हमारा प्रॉफिट बुक हुआ। ठीक है, तो ये चीज़ें भी इंपॉर्टेंट होती हैं, इन चीज़ों को भी थोड़ा सा फोकस कीजिए। बैंक निफ्टी के लेवल देख लेते हैं। बैंक निफ्टी में क्या है, तो 380 एग्जैक्टली 400 ही लेके चलो कि 400 के ऊपर सर्वाइव करता है। ठीक है, सर्वाइव करने का मतलब 15 मिनट की कैंडल्स, दो कैंडल अगर रुक जाए तो दैट इज़ अ सर्वाइवल. ठीक है, सर्वाइव करता है तो हमें 660 और 960 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं इन बैंक निफ्टी। साथ में क्या है, बैंक निफ्टी में ऑप्शन बाइंग कर रखी है, तो यहाँ पर हायर चांसेस रहेंगे आपके मूवमेंट के, आइदर इन अपवर्ड डायरेक्शन और in downward direction. Downward direction start हुआ तो क्या पहला लेवल रहेगा 960 फर्स्ट लेवल रहेगा और 730 हमारा सेकंड लेवल रहेगा। ठीक है, 47,000। ठीक है, तो ये हमारे दो इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे जहां तक कि प्रॉफिट बुकिंग कल हमें मिल सकती है। और दोनों टाइम पे हमें एसएल जरूर लेके चलना है। एसएल क्या रहेगा हमारा, एसएल की बात करूं तो two hundred and, two hundred and forty is your SL. अगर आप बाय कर रहे हो 380 के ऊपर यानी 400 के ऊपर तो 240 यानी 160 पॉइंट का हम एसएल जरूर लेके चलेंगे। कल एक्सपायरी है बैंक निफ्टी की, तो हम कोशिश करें कि हम नेक्स्ट एक्सपायरी में ट्रेड करें, या फिर कोशिश करें हम छोटी सी प्रीमियम, छोटा सा कैपिटल ही एक्सप्लोर करें फॉर सेम डे एक्सपायरी। ठीक है, तो उस टाइम पे हम केवल उतना ही अमाउंट यानी 1 लाख कैपिटल है तो 3% से ज़्यादा अमाउंट नहीं डालें, इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना। अगर तीन, एक तीन परसेंट मतलब 3000 लगाओगे और सही ट्रेड बनेगी तो उससे भी 10-20 हज़ार कमा लोगे, और गलत होगी तो 3000 ही जाएगा। ठीक है, बट हम करते क्या है कि हम 40,000 से ट्रेड कर लेंगे और फिर जब मार्केट थोड़ी देर रुकता है तो हम उस डिके को बर्दाश्त नहीं कर पाते और निकल जाते हैं और उसके बाद मूवमेंट हो जाता है ना, तो उन चीज़ों से बचें। ठीक है, 215 अगर नीचे टूटता है तो फिर प्रॉफिट बुकिंग है, और 390 अगर ऊपर टूटता है तो आपकी रैली है। बट हाँ, टूटने का मतलब सर्वाइवल है, सर्वाइवल होता है तो ठीक है, अदरवाइज दिक्कतें हैं। एक और चीज़ कंडीशंस जो बन सकती है कि हाँ गैप अप ओपन हो और वापस रेंज में आए तो ये सेलिंग अपॉर्चुनिटी होगी, और गैप डाउन ओपन हो और वापस रेंज में आए तो that is a buying opportunity. इन दोनों चीज़ों का ध्यान रखना। आई होप ये छोटी सी एनालिसिस आपके काम आएगी। अगर आ, कुछ भी पॉजिटिव लगता है तो please like and comment, and वैसे भी कमेंट तो कर दिया कीजिए, जो कंटिन्यू देखते हैं वो नो डाउट कमेंट भी करते हैं, तो थैंक यू जो भी कमेंट करते हैं, जो भी लाइक करते हैं, and I hope everything is good.